बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरे सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को और वीडियो अगर अच्छी लगए तो एक लाइक अवस्य करें तो खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर बिहार में सिक्षक बहाली के लिए 11 जुन से आवेदन, सरकार ने जारी की अधिसूचना, 25 जुन लास्ट डेट, पूयादव के लिए राहत भरी खबर, हाइकोट में जमानत अरजी के लिए मिली मनजूरी, बिहार में बेरुजगारी का ये आलम, डाटा इंट्री ओपरेटर ब्लैक फंगस के मरीजों के एडमिट होने का सिलसिला जारी, पटना में दो नई मरीजों की गई जान, बिहार में अचानक वैक्सिनेशन सेंटर पर पहुंचे डियम, लचर विवस्था को देखकर हुई आग बबूला, कर्मियों को जमकर फटकारा, बिहार में आर्थिक र बिवस्था का हाल जानने हाजिपूर अस्पताल पहुंचे तेजप्रताब, सरकार पर साधा निसाना, पर हो गई यहाँ चूक पटना उच्च नयले द्वारा, गुरुवार को राज के प्राइमरी और सेकंडरी स्कूलों में आवेदन नहीं करने वाले दिव्यांगों को मौका देने के निर्देश के बाद, सिक्षा विभाग ने तयारी सुरू कर दी है, सरकार की ओर से बहाली के अधिसुचना जारी कर दी गई है, दिव्यांग अभ्यार्थियों को आवेदन के लिए 15 दिनों का समय दिया गया है, सिक्षा विभाग की ओर से जारी अधिसुचना के मुताबिक राज्यों के प्रमरी और सेकंडरी स्कूलों में छट्टे चरन के नियोजन के लिए दिव्यांग अभ्यार्थि 11 जुन से लेकर 25 जुन तक आवेदन कर सकते हैं, दिव्यांग अभ्यार्थियों को सिक्षग नियोगति प्रक्रिया में सामिल होने और आवेदन के लिए सिक्षा विभाग की ओर से सिड्योल जारी कर दिया गया है, तरकार की ओर से जारी अधिसुचना में कहा गया है कि जंगित होगी, विग्यापन विभाग की ओर से संबंदित, जानकारी, समाचार पत्रों में प्रकासित की जाएगी, जन अधिकार पाटी के अध्यक्ष और पूरु सांगसत पप्पु यादव से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, पप्पु यादव और उनकी पाटी के निताओं और कायकरताओं के लिए यहाँ एक राहत भरी खबर है। पपु यादव जिन्हें पिछले दिनों मदेपुरा सेसन कोट ने 32 साल पुराने केस में जमानत देने से इनकार कर दिया था। अब वह जमानत के लिए पटना हाइकोट में याचिका दायर कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए पहले उनके वकिलों की तरब से कोट में बेल की इफाइलिंग की जाएगी। आपको बता दे कि पपु यादव 32 साल पुराने अपहरन के एक मामले में इस वक्त जेल के अंदर है। दर्बंगा के DMCH में बिमार पपु यादव का इलाज चल रहा है। 20 लाख रोजगार देने का वादा कर सत्ता में आई सरकार के राज में बेरोजगारी की सही तस्विर नितीज कुमार की ग्रिह जिले में ही दिख गई। स्वास्थ विभाग ने ठेके पर 25 डाटा इंट्री ओपरेटर की नियुकती के लिए इंटर्व्यू रखा था। जिसके बाद पूरे बिहार से तक्रीबन 5000 बेरोजगार हाथों में बाया डाटा लिये पहुच गये लेकिन फिर भी रोजगार मिलने का चांस नहीं दिखा तो जम कर हंगामा भी हुआ। बिहार सहीरे के बियार से भावन में पहुची भारी भीड कोविट प्रोटोकॉल को तोड़कर नौकरी के लिए मारामारी करने पर उतारू हो गई। हंगामा ऐसे हुआ कि पुलिस को बुला कर उमिद्वारों को खदेडवाना पड़ा। केंद्रिय केंद्रिय सिक्षा मंत्री रमेज पोकरियाल निसंक ने एक बड़ा एलान किया है। केंधरिया मंत्री ने शिक्षक पत्रता परिक्षा यानि कि date certificate की validity आजीवन करने का निरने लिया है। पोक्रियाल ने कहाया कि सिक्षक छेत्र में करियर बनाने के इच्चुक उम्मिद्वारों के लिए रोजगार के अवसर बढ़ाने की दिसा में यहाँ एक सकारात्मक कदम होगा। गुरुवार को केंद्रिय सिक्षा मंत्री रमेश पोक्रियाल निसंक ने कहाया कि सम्मन्दित राजसरकार केंद्रसासित प्रदेश उन उम्मिद्वारों को फिर से बैद नया टीटी प्रमानपत्र जारी करने के लिए अवसर कारवाई करेंगे जिनकी साथ वर्स की साथ वर्स की अवधी पूरी हो गई है। उनके बारे में सम्मन्दित राजसरकार या केंद्र सासित प्रसासन टीटी की वैदता अवधी के पूर्ण निर्धारन करने या नया टीटी प्रमानपत्र जारी करने के लिए जरूई कदम उठाएंगे। यहाँ व्यवस्ता दोजा अधिकारी और महिला पुलिस की तैनाती होगी। मुखमंत्री नितीज कुमार ने आज क्राइम कंट्रोल को लेकर एक हाई लेवल मीटिंग की। सिकायत करने वाली महिलाओं का मनोबल बढ़ेगा और उनकी सिकायतों का समाधान भी ठीक तरीके से हो पाएगा। मुखमंत्र के ब्लोप्रिंट के तौर पर देखा जा रहा है। इसके अलावा बिहार में पुलिसिंग को दुरुस्त करने के लिए C.M. नितीज ने कई तरह के निर्देश दिया है। जमिन विवाद से जुड़े मामलों को खत्म करने और जमिन विवाद से जुड़े मामलों का निप् करेंगे। साथ हिसा जीले में तैनाद, SDO और SDPO को 15 दिनों में एक बार इस तरह की बैठक करनी होगी जबकि अंचल अधिकारी और थानाध्यक्ष हर हपते नियमित रूप से बैठक जमिन विवाद से जुड़े मामलों का निप्टारा कराएंगे। में इजाफा हुआ है, 26 मई से 2 जून के बीच OPD और वर्ड में भरती मरीजों की संख्या की तुलना में यहाँ बात साब तोर पर समझी जा सकती है। और PMCH में 12 संख्या संक्रमित आये थे, उनमें से 7 M's में 5 PMCH में और 4 IJMS में भरती हुए। इनमें से 7 IJMS में, 7 M's में और 3 PMCH में भरती हुए, IJMS में 2 मरीजों की मौत इलाज के दौरान हो गई। बिहार में कोरोना संक्रमन से बचाव के लिए लोगों का टिका करन कराया जा रहा है। सरकार ने अधिकारियों को यह निर्देश दिया है कि सहर से लेकर ग्रामिन इलाकों तक हर किसी को कोरोना का टिका लगवाना अवैसक है। ऐसे में यूद दस्तर पर टिकाकरन अभ्यान चलाया जा रहा लेकिन कहीं कहीं लापरवाही भी देखने को मिल रही है। ताजा खबर बिहार के वैसाली जिले का है जहां जिलादिकारी उदिता सिंग कोविड-19 टिकाकरन केंडर का ओचक निरिक्चान करने पहुची और वहां की विवस्ता देखकर कर्मियों पर भड़ा गई उन्हें डाटते फटकारते हुए सही से काम करने का निर्देश दिय गुरुवार को डियम उदिता सिंग साली के सदर अनुमंडल अंतरगर पटेड़ी बेलसर इस्तित कोविड टिकाकरन केंडर पहुची इस दौरान उदिता सिंग ने देखा कि सेंटर पर कोविवस्ता की इस्तिती थी इस दौरान जिलादिकारी स्वास्थ केंडर के जिकित और कर्मियों ने कुछ भी जवाब नहीं दे पाए जिसके बाद डियम उधिता सिंग बेहत नाराज होकर सवी को सरयाम डाट फटकार लगाई राज सरकार ने सरकारी नौकरियों में मिलने वाले आर्थिक रूप से कमजोर वर के आरक्षन का दाइरा बढ़ा दिया है अब नई जातियों को भी इस दाइरे में सामिल कर लिया गया है राज सरकार ने उनके लिए प्रमानपत्र जारी करेगी जिससे उन जातियों को भी आरक्षन का लाब मिल सकेगा बिहार में फरवरी 2019 से ही आर्थिक रूप से कमजोर वर के लोगों को 10% आरक्षन देने का प्रावधान लागू है इसके तहर वैसी जाति के गरीबों को आरक्षन मिलता है जो पहले से किसी और आरक्षन के दाइरे में नहीं है यानि वैसे जातियों के लोगों को ये आरक्षन मिलता है जो अनुसुचित जाती जनजाती पीछड़या या अनवर के आरक्षन के दाइरे में नहीं आते बिहार में ऐसी नौजातिया चिन्नित किया जा चुका है जिनके गरीबों को आर्थिक रुप से कमजोर वर का लाब मिल रहा है बिहार के स्वास्त मंत्री मंगल पांडी ने बताया कि कोड़ा महमारी की साथ ही उससे उत्पन ब्लैक फंगस से बचाव की गंबीर कोशिस की जा रही है उन्होंने बताया कि दवाओं की उपलबदता पर विभाग द्वारा नजर रखी जा रही है ब्लैक फंगस से पीडित मरीजों के इलाज पर सरकार द्वारा परती मरीज 4-5 लाग तक की दवा सरकारी अस्पतालों में मुफ्त में दी जा रही है इससे गरीबों की जान को बचाया जा रहा है स्वास मंत्री ने बताया कि ब्लैक फंगस से बचाव की दवा M4-3 Sin B Injection की अब तक लगबग 14,000 वायल राज के विभिन अस्पतालों में उपलब कराई गई है बिहार में कोड़ा के मामले अब तेजी से घट रहा हैं वहीं सुबे की स्वास विवस्था को लेकर विफक्ष लगातार सरकार पर हमलावर है राजद पिछले कुछ दिनों से प्रदेश के अस्पतालों के हालत और अंदर की विवस्था को लेकर सरकार पर निसाना साध रही है सुक्रवार को लालू यादव के बड़े बेटे वह बिहार के पुर्व स्वास्त मंत्री तेजप्रताप यादव अचानक हाजीपूर अस्पताल पहुच गये इस दोरान उन्होंने मरिजों के हाल जाना और अस्पताल के विवस्था को लेकर नाराजगी जताई तेजप्रताप यादव सुक्रवार को हाजीपूर अस्पताल पहुचे और स्वास्त विवस्था का जायजा लिया उन्होंने अपने निरिक्चन के दोरान अस्पताल के इमर्जन्सी वाड प्रसव वाड शीयस कारियाले समित अस्पताल परिसर का मुआइना किया इस दोरान तेजप्रताप मेडिया से भी मुखाविव हुए और स्पताल की स्वास्त विवस्था पर नाराजगी प्रकट की उन्होंने मरीजों के लिए बेडशीट से लेकर ऑक्सिजन सिलिंडर ना होने तक की बात कही तो आज की सुर्कियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथे साथ अपने दोस्तों और इस्तेदारों में सेर जरूर करें धन्यवाद